Hello friends, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Gouri Craft चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पाँच और छः नंबर के कान्हा जी की देखो ड्रेस बनाएंगे। कितनी ब्यूटीफुल ये ड्रेस बन के तैयार हुई है, बहुत सुंदर ये ड्रेस बन के तैयार होती है और इसमें कोई दिक्कत नहीं होती बनाने में। देखो कहीं भी झोल नहीं है, बहुत सुंदर ये ड्रेस लगती है। कान्हा जी को जब आप पहनाओगे तो अलग ही लुक आता है। और ये पाँच और छः नंबर के कान्हा जी को बनाई है मैंने, आप देखिए बना के, बहुत सुंदर ये ड्रेस है। देखो तो मैं देखो बनाना शुरू करती हूँ। ये घेरा की बहुत अच्छी फिटिंग आती है, कहीं से भी झोल नहीं आती है, आप देख के बना लीजिए। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और चोली और घेरा मैंने बताया है, अभी अपलोड की है तो ऊपर ही आपको मिल जाएगी, बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगी। अब हम यहाँ से, ये बहुत सुंदर ड्रेस बन के तैयार होती है। देखिए ये हमारा येलो वाला है, मैंने अभी इसको कट नहीं किया है। और चोली में मैंने बताया है, घेरा बनाना बताया तब। और ये मैंने लूप बना ली है। लूप बनाने के बाद इसी में हम डालेंगे इसके अंदर और ये इसको खींच देंगे और ये धागा को हम पकड़ लेंगे और यहाँ तीन चैन बनाएंगे, दो तीन, और फिर सेम इसी जगह डाल के जहाँ हमारी फर्स्ट है इसमें डाल के ये डबल क्रोशिया करेंगे। जब आप घेरा बनाएंगे तो आपको पता पड़ जाएगा। और फिर यहाँ करेंगे हम, तो एक दो तीन हो गए, चार पाँच और ये छः, और दो हम यहाँ कर लेंगे, सात, और इसी जगह और एक बार, क्योंकि हमने दो दो बार नीचे किया था। देखो यहाँ हमारे एक दो तीन चार पाँच छः सात थे, यहाँ आठ हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ऐसे ही पैटर्न नीचे वाला चला था वही सेम करा है। और फिर हम यहाँ चैन नहीं बनाएंगे, नीचे हमने एक एक चैन बनाई थी, इसके अंदर डाल के एक बार डबल क्रोशिया कर लेंगे यहाँ। अब हम चैन नहीं बनाएंगे, तो एक और फिर यहीं यहाँ हमें सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात हैं, यहाँ आठ हमें करने हैं। तो आठ हम आठ ही करेंगे, लेकिन हमें तीन कुंडे कहीं भी बढ़ाने हैं। कहीं भी आप किसी भी जगह तीन बढ़ा लीजिए, ताकि हमारा आगे का जो पैटर्न रहेगा उसके लिए हमें तीन कुंडे और इसके अलावा चाहिए। तो हमारे जो ये तो सेम रहेंगे, तीन और कुंडे कहीं भी बढ़ा लीजिए। तो अभी तो मैं नहीं बढ़ा रही हूँ, देखो दिखा दूँगी ऐसे करके।
बीच में हम बढ़ा लेंगे ये। ये देखो अभी एक ही एक बार किया है और ये यहाँ हम बढ़ा लेंगे बीच में एक बार और इसी जगह डाल के फिर दो बार कर लिया तो एक हमारा ये कुंडा बढ़ गया। देखिए दो बार एक बढ़ गया है हमारा यहाँ और फिर हम यहाँ से शुरू करेंगे एक, और ये लास्ट में तो हमारे दो दो चले ही हैं तो वो तो सेम ही हमारा पैटर्न रहेगा। देखिए लास्ट में यहाँ भी दो थे, फिर यहाँ दो, यहाँ दो, या आप घेरा बनाओगे तो पता पड़ जाएगा दो दो ये चले, ये तो हमारे चलेंगे ही, लेकिन जो हमें एक्स्ट्रा तीन इसके अलावा चाहिए हमारे आगे के पैटर्न के लिए वो हम कहीं भी बढ़ा लेंगे। ये देखिए एक ही अभी मैंने बढ़ाया ये बीच में, ऐसे ही आप कहीं भी किसी जगह भी बढ़ा लीजिए दो और, और बाकी ये इसमें एक एक राउंड कंप्लीट कर लीजिए। देखो ये आठ हो जाएंगे यहाँ, ये इसमें बीच में चैन के बीच में भी हमें एक डालना है। ये पूरा मैं दिखा देती हूँ, अभी मैं नहीं बढ़ा रही हूँ, अगले में, अगले कली में हम बढ़ा लेंगे। और इसमें तो लास्ट में दो दो हमारे चलेंगे ही ये यहाँ पर, क्योंकि हमारा एक बढ़ता जाएगा तो घेरा भी उसी हिसाब से बढ़ेगा। और यहाँ पर पहले हमने चैन बनाई थी तो यहाँ पर भी एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब हम इसमें एक और बढ़ा लेंगे, बीच में आप बढ़ा लीजिए, कहीं भी दो कर दीजिए तो बढ़ जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके का बहुत इजी और बहुत सुंदर ड्रेस बन के तैयार होती है ये। पाँच और छः नंबर के कान्हा जी को बहुत अच्छे से फिटिंग आ जाती है। ये देखिए उस सेम इसी जगह डाल के फिर किया तो हमारा एक यहाँ बढ़ा दिया था मैंने देखो, और एक यहाँ बढ़ा दिया बीच में कर लिया, और एक और कहीं बीच में कर लीजिए, बाकी हमारा सेम पैटर्न वही रहेगा। ये देखिए यहाँ लास्ट में हमें दो ही करनी है, जब ये एंड आएगा ये घेरा आप जब बनाओगे तो पता पड़ जाएगा। यहाँ दो दो ही मैंने किए हैं और इस चेन की जगह एक डबल क्रोशिया कर लेना है। ये देखो ऐसे करके अब फिर वही रहेगा, एक के ऊपर एक ही हमें करना है। अगले में फिर हम बढ़ा लेंगे, इसमें नहीं बढ़ाएंगे। दो हमारे बढ़ चुके हैं, एक हमें और चाहिए। इसमें घेरे में कहीं भी झोल भी नहीं आती। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना, ताकि मैं जो वीडियो डालूँ आपके पास पहले पहुँच जाए। ये देखिए यहाँ दो कर लेंगे, बाकी हमारा सेम ही रहेगा।
और फिर यहाँ पर जो हमारी चेन है इसकी जगह एक बार डबल क्रोशिया। तो देखिए ये एक हमने यहाँ बढ़ा लिया था और एक ये बीच में ये बढ़ाया था, तो दो बढ़े हैं हमारे। अब एक हम इसके बीच में बढ़ा लेंगे, फिर हम कहीं भी नहीं बढ़ाएंगे, तीन ही हमें बढ़ाने थे और बाकी हमारे उतने ही चलेंगे, उस पर पैटर्न बन जाएगा। देखिए इसमें हमने नहीं बढ़ाए थे कहीं भी, इसमें हमने बीच में बढ़ा लिया है, फिर इस वाले राउंड में हमने नहीं बढ़ाए हैं, इसमें बीच में बढ़ा लिया। ये तो हमारे बढ़ेंगे ये साइड में, इसको नहीं काउंट करना, ये बीच बीच में मैंने बढ़ाया वो दिखा रही हूँ। तो देखिए एक और इसमें नहीं बढ़ाया, ये दो और फिर इसमें हम बढ़ा लेंगे एक, बस हमें इतना ही बढ़ाना है, बाकी हमारे कहीं नहीं बढ़ाएंगे। तीन कुंडे हमें चाहिए थे, ये देखिए तीन कर लिए मैंने। और बाकी ये चैन की जगह हमें कुंडा एक ये डबल क्रोशिया कर लेना है, ये देखिए। और यहाँ लास्ट में एक एक डबल क्रोशिया एक बार किया और सेम इसी जगह डाल के फिर किया, तो दो बार करेंगे हम। और यहाँ ये देखिए दो बार करने के बाद एक बार यहाँ करेंगे। अब हमें बीच में कहीं नहीं बढ़ाना है, बीच में जो मैं बढ़ा रही थी ये वाला कुंडा अब नहीं बढ़ाना है। यहाँ जो मैं ये दिखा रही हूँ पैटर्न, बस सेम ऐसा ही चलाते रहना बस। ये देखिए यहाँ करा एक बार डबल क्रोशिया, एक बार यहाँ किया, इसमें हमारे ये देखिए बीच को मिला के ये छोड़ के यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो जाएंगे इसमें हमारे। तो ये देखो इसको छोड़ के मैं बता रही हूँ जो चेन के अंदर है, एक दो और ये तीन चार पाँच छः सात और एक और इसी जगह आठ। ये देखिए आठ। ऐसे ही हमें पूरा राउंड कंप्लीट करना है। इसको छोड़ के मैं काउंट करा था, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ आठ हर कली में बढ़ते रहेंगे। और ये एक यहाँ चैन की जगह, एक यहाँ, एक यहाँ हो गया, और फिर हमारे इसमें आठ, फिर एक यहाँ। बस पूरा राउंड हमें ऐसे ही कंप्लीट करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक। अब हमें कहीं कम ज़्यादा नहीं करना है। देखिए हमारा घेरा ये बन के कंप्लीट है। और मैंने ये देखो इसमें नहीं बढ़ाए थे, एक ये बढ़ाया है, एक इस राउंड में नहीं बढ़ाए थे इसमें कली में, एक फिर इसमें नहीं बढ़ाया था, फिर इसमें बढ़ा लिया दो, फिर इसमें नहीं बढ़ाया, इसमें बढ़ा लिया तीन, और फिर इसमें नहीं बढ़ाया, इसमें बढ़ाया है चार, चार हमें बढ़ाने हैं और बाकी का हमारा सेम रहेगा। तो अगर आप इनको काउंट करोगे ये डबल क्रोशिया तो हमारे 108 होंगे। ये ऐसे करके ये एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके ये काउंट करोगे तो सारे लास्ट में 108 डबल क्रोशिया होने चाहिए, उससे हमारा पैटर्न बनेगा बिल्कुल सही। तो इसलिए मैं बता रही हूँ ये काउंट कर लीजिए आप, 108 होंगे हमारे, तभी सही बनेगा। देखिए लास्ट में इसको यहाँ पर हम जॉइंट कर देंगे, ये जो तीन की चैन थी उससे ये ऐसे करके इसको धागे को पीछे खींच देंगे। अब हमारा येलो शुरू होगा यहाँ से। देखिए ये जॉइंट करने के बाद एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे हम और अगली वाली चैन में डबल क्रोशिया बना लेंगे, जो हमारी अगली चैन है उसमें बना लेंगे। यहाँ डाल के एक बार किया, फिर उससे अगली में एक बार किया, तो चैन को भी हम काउंट करेंगे तो तीन बार हो गए और ये चार बार और एक पांच बार कर लेंगे हम। डबल क्रोशिया किया है मैंने, पांच बार कर लिया है चैन को मिला के। देखिए पांच चैन वो कर ली डबल क्रोशिया। अब हम दो चैन बनाएंगे, एक और दो, ये दो चैन बनाएंगे। दो चैन बनाने के बाद एक को हम छोड़ देंगे, एक को स्किप करेंगे, इसमें नहीं डालेंगे, इससे अगली में डालेंगे, एक छोड़ के इसमें डाल के डबल क्रोशिया ऐसे कर लेंगे। देखिए एक स्किप करके दो चैन बनाई है मैंने और फिर यहाँ हम पांच बार बना लेंगे, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच होगी। फिर हम दो चैन बना लेंगे, फिर हम यहाँ एक छोड़ देंगे, दूसरी में एक को स्किप करेंगे और इसमें डाल के दूसरी में डबल क्रोशिया कर लेंगे। फिर हम पांच बार बना, बना लेंगे, हमारा वही सेम पैटर्न रहेगा। ये देखिए दो बार और ये नीचे बस वही 108 होने चाहिए इस राउंड में ये डबल क्रोशिया, फिर हमारा सेम पैटर्न वही सही चलेगा। फिर तीन चार पाँच, ये देखिए ये पाँच पाँच रहेंगे हमारे डबल क्रोशिया और दो की चैन ऐसे करके एक और दो। फिर हम एक को छोड़ के फिर हम इसको स्किप करेंगे और इसमें डाल के वही कर लेंगे, हम पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट करेंगे बस। ये देखिए पाँच पाँच ये डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो की चेन बनाएंगे, एक यहाँ छोड़ देंगे। सारा राउंड कंप्लीट कर लीजिए, फिर आगे दिखाती हूँ।
देखिए हमारा राउंड बन के कंप्लीट है। ये कुछ इस तरीके का आएगा। पाँच पाँच कर लिए मैंने, दो हमारे एक्स्ट्रा हो रहे हैं यहाँ, एक तो एक तो हमें स्किप करनी ही है और दो ये हमारे एक्स्ट्रा हो रहे हैं, तो हम इसको यहीं जॉइंट कर देंगे। ये जो चेन बनाई है दो की, ये अगर आप शुरू से करें तो जैसे हमारे 108 थे तो पाँच कर लीजिए, ये एक दो ही हमारे यहाँ एक्स्ट्रा हो रहे हैं, देखो एक और ये दो, वरना ये जब हमारा वर्क कंप्लीट होएगा तो ये पता नहीं पड़ेगा, तो इसलिए मैंने दिखा दिया है आपको। तो देखिए यहाँ मैंने ये इसको डाल के स्लिप स्टिच कर देंगे और इस धागे को आप चाहो तो कट कर लीजिए। और ये देखिए दो हैं हमारे तो पता नहीं पड़ रहा है, ये दो मैंने स्किप यहाँ कर दिए, वैसे हमारा एक एक था यहाँ और यहाँ दो, एक एक्स्ट्रा हो गया है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं है, आगे पैटर्न बनेगा ये पता नहीं पड़ेगा। अब मैं रेड वाला लगाऊंगी। तो देखिए ये हमारा, अब हम इसको येलो को नहीं, यहाँ से मैंने कट कर दिया और इस जगह से डाल के जो हमारी ये है, ये पीछे वाला हमारा धागा था, तो मैं इसको यहाँ रेड से शुरू कर दूँगी। तीन की चेन बनाएंगे हम यहाँ, दो तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाने के बाद इसी में डालेंगे, एक बार डबल क्रोशिया किया और फिर डालेंगे, ये दो बार किया और एक हमारी चेन होगी तो तीन बार हो गया, दो बार दो चेन बना लेंगे, तीन बार डबल क्रोशिया दो चेन और फिर तीन बार इसी में हम करेंगे। एक बार किया, ये दो बार और ये तीन बार। ये देखिए ऐसे बनेगा हमारा पैटर्न। और तीन बार इधर हो गया, तीन बार इधर हो गया और दो की चेन ये होगी। देखिए ये कली बनाने के बाद एक चेन बनाएंगे हम, यहाँ एक चेन बना ली और फिर हम वही करेंगे इसके अंदर डाल के, यहाँ यहाँ डाला मैंने और तीन बार डबल क्रोशिया बना लेंगे जैसे हमने इधर बनाई थी, एक और ये दो, बहुत इजी पैटर्न है, तीन और दो चेन, एक और दो, देखिए, और फिर इसी के अंदर तीन बार, एक दो और ये तीन, और फिर एक चेन बना लेंगे और फिर इसके अंदर ही हम डालेंगे। यहाँ पूरा राउंड हमें ऐसे ही कंप्लीट करना है, तीन तीन बार ये डबल क्रोशिया, ये देखिए एक दो और ये तीन, तीन बार किया और फिर दो की चेन बना ली, दो चेन बना लेंगे और फिर तीन बार इसी में ही सेम जगह कर लेंगे, एक दो और ये तीन, और तीन बार बनाने के बाद एक चैन बनाएंगे। चलो कर लीजिए पूरा राउंड ऐसे कंप्लीट, फिर आगे दिखाती हूँ मैं। देखिए हमारा राउंड बन के कंप्लीट है। तो मैं इसको यहाँ इसे तीन तीन की जो चैन बनाई थी हमने, इसमें जॉइंट कर देंगे इसे, ये यहाँ पर ऐसे एक चैन बना के ये पूरा राउंड बन के कंप्लीट है। ये देखिए, तो देखिए ये हमारा बन के कंप्लीट हो गया ये राउंड पूरा। और अब हम इसको यहाँ स्लिप स्टिच करेंगे अगले वाले में, ये जो अगली चैन है यहाँ स्लिप स्टिच कर दिया और फिर इससे अगली में भी करेंगे, यहाँ कर लीजिए हॉल में। ये देखिए अब हम यहाँ तक आ गए हैं। तो तीन चैन बनाएंगे, दो और एक तीन। अब हमें फिर वही सेम पैटर्न करना है जो हमारा नीचे था। ये दो बार हो गया और ये तीन, ये तीन बार डबल क्रोशिया चैन को मिला के और दो चैन बनाएंगे। और फिर यहाँ पर तीन बार डबल क्रोशिया हम बना लेंगे, एक बार बनाया और ये दो बार बनाया और ये तीन बार बनाया। ये देखिए ये सेम वैसा ही बन गया। हमने यहाँ एक चैन बनाई थी, हम यहाँ दो चैन बनाएंगे, बस हमारा इतना ही अलग रहेगा, बाकी सारा सेम रहेगा। यहाँ दो चैन बना लेंगे हम, पहले एक थी और फिर इसी जगह डाल के ये बीच में तीन बार डबल क्रोशिया कर लेंगे और बीच में दो चैन बना लेंगे। एक बार किया, ये दो बार किया और ये तीन बार हो चुका है, तीन बार देखो, और फिर दो चैन और फिर दो तीन बार और कर लेंगे इसी में, वही सेम हमारा पैटर्न रहेगा। चलो कर लीजिए ये भी राउंड कंप्लीट। और बस यहाँ एक की एक जो हमने चैन बनाई थी इसी की जगह हमें दो चैन बनानी है, बस ये ही अलग रहेगा हमारा। देखिए ये ऐसे ही बनाना है, बस यहाँ दो चैन बनानी है, सेम पैटर्न रहेगा। चलो यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट कर लीजिए। देखिए हमारी ये भी रो बन के पूरी कंप्लीट है। तो मैं इसको यहाँ जॉइंट कर दूँगी। ये जो हमारी फर्स्ट चैन तीन तीन की चैन थी यहाँ डाल के ऐसे करके, फिर यहाँ भी हम इसे स्लिप स्टिच करेंगे और एक चेन बनाने के बाद इसको कट कर देंगे धागे को। फिर बाद में आप नॉट लगा दीजिए पीछे के साइड। देखिए अब हमारी लास्ट रो है, तो अब हम कहीं से भी इसको जॉइंट कर लेंगे, चाहे यहीं से कर लेंगे, ये इस वाले से कर लेती हूँ मैं, येलो वाला लगाएंगे और ये एक चेन बनाएंगे, फिर इसमें फिर एक चैन बना लेंगे, सिंगल क्रोशिया करेंगे इसके अंदर डाल के। यहाँ सिंगल क्रोशिया किया दो से एक, फिर अगले वाले में भी सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर उससे अगले वाले में सिंगल क्रोशिया करेंगे और फिर इसमें भी हम कर लेंगे सिंगल क्रोशिया। देखिए अब हम यहाँ तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, और ये जो दो लूप दिख रहे हैं इनके अंदर हम डालेंगे और इसके भी अंदर साइड में है, इनको एक साथ निकाल देंगे ये ऐसे करके। देखिए ये जॉइंट करने के बाद एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बना दी हमने। और फिर ये दो लूप उठा लेंगे हम, सिंगल क्रोशिया फिर कर देंगे ये, और ये साइड में है जो ये, इनको उठा के सिंगल क्रोशिया करना है हमें ऐसे करके। और फिर हम तीन चैन बना लेंगे, एक दो तीन, और फिर हम इनको लूप को उठा के ये दो साइड में है जो सिंगल क्रोशिया करते हैं हम, इनको फिर ऐसे जॉइंट कर देंगे। अब हमने ये तीन बनाने के बाद बीच में हमारा पाँच का था और ये तीन तीन की चैन बनाने के बाद सिंगल क्रोशिया से जॉइंट किया है। अब हम फिर इसी के अंदर डाल के सिंगल क्रोशिया फिर बना लेंगे, ये ऐसे करके सिंगल क्रोशिया बनाना है यहाँ, ये इसके अंदर डाला और ये देखो ऐसे करके, तो हमारा कुछ इस तरीके का पैटर्न बनेगा। ये ये देखिए कुछ इस तरीके का हमारा बनेगा। सिंगल क्रोशिया से हमें जॉइंट करना है और उसके बाद फिर हम यहाँ सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। इस धागे को पकड़ लेंगे साथ में, ये देखो ये इसमें बनाया, फिर उससे अगले में बनाया, फिर उससे अगले में बनाया। सिंगल क्रोशिया ही बना रही हूँ। और यहाँ भी देखो पहले तीन की चैन बनाई, सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर दी, फिर पाँच की चैन बनाई, फिर सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर दी, फिर तीन की चैन बनाई, फिर सिंगल क्रोशिया से जॉइंट करने के बाद फिर सारी मैंने ये जॉइंट कर दी। अब देखिए यहाँ तक हम आ गए, ये तीन बार मैंने बना लिया है, ये तीन के ऊपर तीन बार, और फिर हम इस धागे को एक बार लपेटा, ये दो बार लपेटा। दो बार लपेटने के बाद जो हमने ये पाँच पाँच के डबल क्रोशिया बनाए थे, इसके अंदर ऐसे करके हम धागे को डालेंगे, ये क्रोशिया हुक को डालेंगे। देखो ये तीन बार लपेटने के बाद इसको मैं यहाँ डाल रही हूँ इसके अंदर, और ऐसे करके हम निकालेंगे। और ये दो करके पहले हमने दो निकाल दिए, फिर हमने दो निकाल दिए और फिर हमने दो निकाल दिए। तो इस तरीके का हमारा ऊपर तक आ जाएगा।
ये देखिए इस तरीके का आ जाएगा। देखिए ये करने के बाद फिर हम वही करेंगे, तीन में एक एक बार बना लेंगे। ये जो हमारा है यहाँ एक बार सिंगल क्रोशिया, उससे अगले में एक बार सिंगल क्रोशिया, उससे अगले में एक बार सिंगल क्रोशिया, तीन के ऊपर तीन हो गए और एक बार हम यहाँ बना लेंगे। ये देखिए अब हमारा फिर यही वाला पैटर्न रहेगा। चलो एक बार फिर दिखा देती हूँ। तीन बार मैंने इसमें सिंगल क्रोशिया किया है और चौथी बार इसमें। अब हम तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन। तीन चैन बनाने के बाद ये जो लूप दिख रहे हैं ये ऊपर वाला उठाएंगे और ये तिरछा इधर है ये उठाएंगे और ये ऐसे करके सिंगल क्रोशिया से ये जॉइंट कर देंगे। और फिर इसके बाद पांच चैन बना लेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। पांच चैन बनाने के बाद फिर ये दो लूप ऊपर दिखेंगे आपको सिंगल क्रोशिया वाले, इनको हम उठाएंगे और फिर सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे। और फिर तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, और फिर हम वही करेंगे, इसके अंदर डालेंगे और ये सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे। देखो हमारा इस तरीके का कुछ बनेगा। और फिर हम इसको इसमें डाल के सिंगल क्रोशिया से ये जॉइंट कर देंगे। तो ये पैटर्न इस तरीके का कुछ आएगा हमारा, तो ये बहुत अच्छा लगेगा। इसमें फिर हम सिंगल क्रोशिया कर लेंगे, यहाँ तीन बार, एक बार किया और ये दो बार किया और ये तीन बार किया, वही हमारा सेम रहेगा। ये तीन बार करने के बाद देखो जैसे हमने इधर तीन बार किया था, और फिर हम धागे को एक बार लपेटा, दो बार लपेटा, ये दो बार लपेटने के बाद इसके बीच में यहाँ डाल के ये जो हमारे पाँच पाँच की डबल क्रोशिया थे ऐसे करके डालेंगे। पहले दो बार निकाल दिया, फिर दो बार निकाल दिया, फिर दो बार निकाल दिया, बिल्कुल ईजी है गाइस। और देखिए फिर हम यहाँ तीन बार कर लेंगे, एक बार सिंगल क्रोशिया किया, ये दो बार सिंगल क्रोशिया किया और ये तीन बार किया, ये देखिए। और फिर एक बार यहाँ कर लेंगे और फिर तीन की चैन बनाएंगे हम, वही सेम पैटर्न हमारा रहेगा। ये देखिए अब तो समझ ही गए होंगे। यहाँ तीन की चैन बना लेंगे, एक दो तीन, और इससे हम जॉइंट कर देंगे, सिंगल क्रोशिया से करेंगे। फिर पाँच की चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, और ये फिर इसमें हम डालेंगे। ये दो लूप आपको ऊपर ही दिखेंगे, उनको ही डालना है, और ये साइड में एक ऐसे डालेंगे तो ये देखो ऐसे, और ये सिंगल क्रोशिया से ऐसे जॉइंट कर दिया। बीच में हमारी पाँच की चैन रहेगी और ये तीन की और फिर तीन की, एक दो तीन, और फिर हम इसको ऐसे सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे। ये करने के बाद फिर इसमें डालेंगे और ये सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे। फिर तीन की चैन बना लेंगे, वो तीन बार सिंगल क्रोशिया, सॉरी एक दो, एक हमारे यहाँ ये देखो, और ये मैंने इसके अंदर नहीं डाला था इसलिए कम हो गया, इसके अंदर डाल के हमें जॉइंट करना है सिंगल क्रोशिया से। ये देखिए अब मैं यहाँ से बनाऊंगी एक, ये दो और ये तीन, तीन तीन बार हमारा रहेगा, सेम हमारा वही पैटर्न रहेगा। बहुत सुंदर ये ड्रेस बन के तैयार होती है। चलो कंप्लीट कर लीजिए ऐसे, फिर मैं आगे दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा पूरा राउंड बन के कंप्लीट है, मैं पूरा दिखाऊंगी अभी। और ये लास्ट में मैं आई हूँ तो यहाँ डाल के देखिए ये रह गया था, ये दो बार निकाला, दो बार निकाला, फिर दो बार निकाल लिया। फिर हम यहाँ पर इसको जॉइंट कर देंगे। ये देखो यहाँ ऐसे करके, और इसमें स्लिप स्टिच एक बार कर दीजिए। एक चेन बनाएंगे, कट कर देंगे धागा पीछे की साइड।
देखिए बन के कंप्लीट है। यहाँ पर सारा ये मतलब कलर सही आता है, जो कलर है वही यहाँ आ रहा है, जहाँ मैं बनाती हूँ वहाँ कलर कुछ और ही आता है। देखिए कितनी सुंदर ड्रेस बन के तैयार हुई है। पाँच और छः नंबर के हमारे कान्हा जी को बहुत अच्छे से आ जाएगी और बहुत ईजी तरीके से ये ड्रेस बन के तैयार हो जाती है। और इसका लुक देखिए, ये किसी पे भी आप पहना सकते हो अपने जो त्यौहार आते हैं उन पे। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। हरे कृष्णा, राधे राधे।